तुम्हारे चलने की जो रफ्तार है, उस रफ्तार से, तुम्हारी स्पीड से मैंने तुमको बताया है कि तुम्हें वहाँ पहुँचने में दो घंटे का जो समय है वो वहाँ पर लगने वाला है। तो तुम दो घंटे में वहाँ पर पहुँच जाओगे। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, ऐसा बिल्कुल हमारे साथ में होता है। हमारा लक्ष्य क्या है, हमारा टारगेट क्या है, ये हमारी स्पीड जो है वो डिसाइड करती है। हमको पता है कि हमको एक जो लक्ष्य है वो तय करना है, मेरे को डायरेक्टर लेवल जो है वो तय करना है, मेरे को चेयरमैन लेवल जो है वो मेरे को तय करना है, लेकिन वहाँ तक पहुँचने के लिए कितना समय आपको लगने वाला है, ये आपकी स्पीड तय करेगी। आपने आज काम नहीं किया, आप काम को टालते चले जा रहे हैं, दो दिन काम नहीं किया, तीन दिन काम नहीं किया, तो आपके अपने लक्ष्य तक पहुँचने की जो स्पीड है वो कम है, तो आप वहाँ पर देरी से पहुँचेंगे। लेकिन अगर आप वहाँ पर दौड़ कर चलते चले जा रहे हैं, भाग कर जा रहे हैं, तो यानी कि आप वहाँ पर जल्दी पहुँच जाएँगे। तो ये हमारे ऊपर है कि हमारी जो स्पीड है वो कितनी है। आपकी, आपको लक्ष्य को पाने के लिए जो आपकी स्पीड है वो कितनी है, वो आपकी जो आने वाली जो सिचुएशन है वो उनको तय करेगी कि भाई साहब आप अपने लक्ष्य को कितने समय में तय करने वाले हैं। तो माय डियर फ्रेंड, इधर उधर देखने की ज़रूरत नहीं है, अपनी स्पीड के ऊपर ध्यान दीजिए कि आपकी जो स्पीड है वो कितनी है। अपनी स्पीड को बढ़ाइए। लक्ष्य जो भी आपने रखा हुआ है, जो भी आपने लक्ष्य तय किया हुआ है, एक चीज को समझ लीजिएगा कि अगर आज आपने काम नहीं किया, यानी कि आपकी जो स्पीड है वो और स्लो होती चली जाएगी। स्पीड कम रहेगी तो आपको अपने लक्ष्य को तय करने में जो समय है वो ऑटोमेटिकली ज्यादा लगने वाला है, राइट। तो दोस्तों आशा है कि आपको ये जो कहानी है ये पसंद भी आई होगी और इससे सीखने के लिए भी आपको मिला होगा, क्योंकि हमारी स्पीड ही तय करती है कि हम जो दूरी है वो कितने समय में तय करने वाले हैं। तो दोस्तों अपनी स्पीड को जरूर बढ़ाइए, राइट। आशा है दोस्तों कहानी आपको पसंद आई होगी और अब बढ़ेंगे आगे की तरफ, आज के सेशन की तरफ, और देखेंगे कि आज के सेशन से हमें क्या कुछ जो है वो सीखने के लिए मिल सकता है। आइए जानने की कोशिश करेंगे। So welcome to Keva Kaipo Industries ladies and gentleman, और मैं धरिंदर सिंह दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आज के इस शानदार वेबिनार में। आज का दोस्तों ये वेबिनार है वो हर बार की तरह कुछ खास, कुछ बढ़िया, कुछ जबरदस्त जो है वो हम लोग यहाँ पर लेकर आने वाले हैं। चीजें बताई जाती हैं, लोग फिर से भूल जाते हैं, इसलिए बोला जाता है कि बार बार प्रेपरेशन जो है वो बहुत जरूरी है, बार बार जो रिवीजन है, बार बार जो तैयारी है वो बहुत जरूरी है। तो आज का दोस्तों जो टॉपिक है वो भी बहुत जबरदस्त है, that is the acquire strategy.
Acquire strategy for health product. हर एक चीज के लिए एक्वायर स्ट्रेटजी जो है वो हम लोग अपना सकते हैं, चाहे वो पर्सनल केयर हो, होम केयर हो, एग्रो प्रोडक्ट हो, हेल्थ प्रोडक्ट हो, कोई भी हो, हर एक के लिए एक्वायर स्ट्रेटजी जो है वो अपनाई जा सकती है। अच्छा, अब ये एक्वायर स्ट्रेटजी जो है ये क्या होता है? बड़ा भारी सा नाम जो है वो बता दिया गया है एक्वायर स्ट्रेटजी। सर ये तो ऊपर से निकल रहा है, सर ये होता क्या है, एक्वायर स्ट्रेटजी क्या होता है? दोस्तों एक्वायर स्ट्रेटजी का मतलब होता है कि एक ऐसा तरीका कि कोई कंपनी या कोई पर्सन अपनी जो आ, कमाई है, अपनी जो ग्रोथ है उसको बढ़ाना चाहता है, तो अगर वो किसी ऐसे आदमी को अपने साथ में जोड़ लेता है कि जो उसको और ज्यादा कमाई दे, यानी कि उसके पास में वैसा एक्सपीरियंस हो जो कि उस काम के करने की जो स्पीड है उसको बढ़ाने का काम कर दे, उस चीज को एक्वायर स्ट्रेटजी बोला जाता है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए एक ऐसा आदमी, एक ऐसा आदमी, राइट, एक नॉर्मल इंसान एक ऐसे आदमी को अपने साथ में जोड़ लेता है कि जो काम वो कर रहा है उसको उस काम में महारत हासिल है, पहले से एक्सपीरियंस जो है वो उसको है कि इस काम को कैसे किया जाता है, बजाय एक नॉर्मल इंसान है उसको तो चलो हम करेंगे ही करेंगे, लेकिन ऐसे लोगों के ऊपर फोकस कर कर चलना है। ऐसे लोगों के ऊपर फोकस करेंगे तो आपकी जो ग्रोथ है उसमें आप बढ़ोतरी जो है वो आपको होती हुई दिखाई दे जाएगी। आपकी जो ग्रोथ है वो ऊपर की तरफ जानी शुरू हो जाएगी। क्यों? क्योंकि भाई उस आदमी को पहले से एक्सपीरियंस है। मान लीजिए कोई जूता बनाने वाली कंपनी है, राइट, तो जो जूता बनाने वाली कंपनी है, एक तो वहां पर नॉर्मल लोग इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं, राइट, एक वहां पर ऐसा व्यक्ति इंटरव्यू देने के लिए जाता है जिसको जूते के कारोबार में पिछले पांच साल, दस साल, बीस साल का एक्सपीरियंस है, राइट, कि जूता कैसा होता है, मार्केट में कैसा जूता चलता है, जूते के रिटेल शॉप कहां पर हैं, जूते के होलसेलर कहां पर हैं, कैसे जूतों को जगह-जगह पर उपलब्ध करवाया जा सकता है, अवेलेबिलिटी कौन सी पसंद सबसे बढ़िया रहती है, किस चीज से मार्केट में नेगेटिव आती है, यानी कि उसको हर एक चीज के बारे में पता था। तो कंपनी उसको पहले हायर करेगी कि यार ये आदमी तो हमारा काम और भी आसान करने वाला है, क्योंकि इसके पास में पहले से एक्सपीरियंस जो है वो मौजूद है कि कहां पर काम क्या करना है, तो वो एक मिनट में जाकर वो जो काम है वो कराएगा। नॉर्मल इंसान को उस काम को करने में शायद दो महीने, चार महीने, छह महीने लग जाएं, वो व्यक्ति एक या दो दिन में या हफ्ते में उस काम को जो है वो फिनिश कर सकता है। तो डेफिनेटली कंपनी की ग्रोथ कहां पर छुपी है?
कंपनी की जो ग्रोथ है वो आदमी जो है उसको तेज कर देगा। ये नहीं है कि दूसरे व्यक्ति तेज नहीं करेंगे, वो भी करेंगे, लेकिन ये जो एक्सपीरियंस पर्सन है ये उस काम को बहुत ज़्यादा तेज कर देगा और अच्छे तरीके से बढ़ा देगा। तो कंपनी हमेशा इसी तरीके के लोगों को हायर करती है, ज़्यादातर इसी तरीके के लोगों को वो हायर करती है। जो नॉर्मल फ्रेशर्स होते हैं उनकी सैलरी कम होती है, इसलिए उनको हायर किया जाता है कि ये यहाँ पर सीखेंगे, ये हमारे लिए काम करेंगे क्योंकि हमें इनकी भी ज़रूरत है, और ये सैलरी कम लेंगे तो हमारा जो बजट है वो मेंटेन रहेगा। हम ऐसे लोगों को हायर करेंगे जिनको एक्सपीरियंस है, वो काम को तेज करेंगे, ये काम को आगे सीखेंगे और आगे करते रहेंगे। तो इस तरीके से दोस्तों जो कंपनीज़ हैं वो करती हैं। सेम नेटवर्क मार्केटिंग में ये जो फंडा है ये हम अपना सकते हैं। नेटवर्क मार्केटिंग में क्या कर सकते हैं कि दोस्तों अब जैसे हेल्थ प्रोडक्ट है या एग्रो प्रोडक्ट है तो हम कुछ ऐसे लोगों को भी अपने साथ में जोड़ेंगे। नॉर्मल लोगों को सभी से मिलना है, किसी को छोड़ना नहीं है, राइट। लेकिन हम साथ में ऐसे लोगों को भी जोड़ते चले जाएँगे जिनका एक्सपीरियंस उस प्रोडक्ट को लेकर, उस फ़ील्ड को लेकर बहुत अच्छा है। आइए अब हम इसको यहाँ पर और गहराई से जांचेंगे। वाई वी नीड दिस, हमें इस चीज की जरूरत क्यों है? क्योंकि हम लोग नेटवर्क मार्केटिंग में हैं और हमें ऐसे लोगों को अपनी टीम के अंदर शामिल करते चले जाना है, क्योंकि हम लोग नेटवर्क मार्केटिंग के अंदर हैं और हम लोग ऐसे लोगों को ही अपनी टीम के अंदर शामिल करते चले जाएँगे। मान लीजिए हम ऐसे लोगों को अपने टीम के अंदर शामिल करेंगे जिनको उस फ़ील्ड का एक्सपीरियंस, जिस फ़ील्ड में आप काम लेना चाहते हैं, जिस फ़ील्ड में आप ग्रोथ करना चाहते हैं, उसका एक्सपीरियंस है, तो वो फ़ील्ड हमारे लिए सबसे बढ़िया रहने वाली है। सबसे बढ़िया वाली जो फ़ील्ड है वो हमारे लिए रहने वाली है। फॉर एग्जाम्पल मान के चलते हैं हमारे पास हेल्थ प्रोडक्ट है। फॉर एग्जाम्पल कि अगर हम हेल्थ प्रोडक्ट को एक एग्जाम्पल के तौर पर लेके चलें, राइट, जो मान लीजिए अब जो किसी भी बीमारी को ठीक करने का जो काम है, यानी कि बीमारी में जो प्रोडक्ट है वो जो यूज होते हैं, तो हेल्थ प्रोडक्ट में ज्यादातर जो पेशेंट आपको मिलेंगे, तो हेल्थ प्रोडक्ट के लिए जो एक्वायर स्ट्रेटेजी जो है वो क्या कहती है कि हमें ऐसे लोगों से मिलना है जो हेल्थ सेक्टर में काम करते हैं। आप मेरी बात को समझ रहे हैं? हमें ऐसे लोगों को अपनी टीम के अंदर शामिल करना है कि जो ऑलरेडी हेल्थ सेक्टर के अंदर काम कर रहे हैं। तो डेफिनेटली हमारी जो ग्रोथ है उसमें आपको एक तरीके से जो बढ़ोतरी है वो होती हुई दिखाई दे जाएगी, क्योंकि हमारे पास में हेल्थ प्रोडक्ट मौजूद हैं, वो हमारे पास में है, हम साथ में ऐसे लोगों को जोड़ रहे हैं जो हेल्थ सेक्टर में काम कर रहे हैं, तो यानी कि उनका जो एक्सपीरियंस है वो हमारे काम भी आने वाला है। और इसके लिए हम किनको मिल सकते हैं? एक्वायर स्ट्रेटेजी क्या कहती है कि इसके लिए हम किसको मिल सकते हैं? मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव्स को, जो एमआर होते हैं।
उनको मिल सकते हैं। Chemist and stockist health sector के अंदर काम करते हैं, उनको मिल सकते हैं। डॉक्टर्स, चाहे वो बीएमएस, आरएमपी, होम्योपैथिक, एक्वापंक्चर कोई भी है, इनको हम लोग यहाँ पर मिल सकते हैं। अब इनको क्यों मिल सकते हैं, रीजन क्या है? पहली चीज कि इनके पास, ये हेल्थ सेक्टर के लोग हैं सभी, राइट, इनके पास में ऑलरेडी जो कस्टमर हैं वो बने हुए हैं, ये उनसे मिलते हैं। रोज की संख्या में, हजारों की संख्या में जो पेशेंट है वो इनके पास में आते हैं। हमारे पास जो प्रोडक्ट है वो पेशेंट को हो जाता है, वो बीमारियाँ ठीक करता है, बिल्कुल ठीक करता है, बहुत अच्छे रिजल्ट आते हैं। तो इनके पास भी वही लोग जो है वो जाते हैं। अब इनके पास में कस्टमर ऑलरेडी मौजूद है, इनको पता है कि जो प्रोडक्ट है वो कहां पर सेल होने वाला है। हमको पता चल गया कि इन लोगों के पास में जो प्रोडक्ट है वो सेल हो सकता है, बहुत ज्यादा संख्या में सेल होगा। बल्कि अगर एक बार दो से पांच डॉक्टर भी आपके साथ में जुड़ गए, अब एक डॉक्टर के पास में डेली के अगर 40-50 पेशेंट भी आते हैं, राइट, 40-50 पेशेंट भी अगर उसके पास में आते हैं, अगर तीन डॉक्टर भी अगर आपने जोड़ लिए तो यानी कि डेढ़ सौ पेशेंट डेली का आपके पास में आएगा, आपके कस्टमर बन गए डेली के, राइट, डेढ़ सौ। तो उन डेढ़ सौ में से मान लीजिए कि अगर आप डेली के 10 से 15 कस्टमर भी अगर आप उनको अपना जो प्रोडक्ट है वो सेल कर देते हैं, सिर्फ तीन डॉक्टर से, तीन डॉक्टर से 10 से 15 पेशेंट, 20 पेशेंट, अगर उनको आपका प्रोडक्ट डेली के 20 प्रोडक्ट अगर आपकी टीम के अंदर सेल हो रहे हैं, तो जरा सोच कर देखिए। और अगर आपकी टीम के 10 लोग ऐसा करना शुरू कर दें, 10 लोग अगर तीन तीन डॉक्टर करना शुरू कर दें, अगर अपने साथ में जोड़ लें, तो माय डियर फ्रेंड आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं कि आपकी जो सेल है वो कहां तक पहुंचने वाली है। डायरेक्टर मैं बड़ी बात नहीं करता हूं, साल तो बहुत दूर की बात है, डायरेक्टर आप 4 से 6 महीने के बीच में भी अचीव कर सकते हैं। अगर आपकी टीम से 5 लोग, 10 लोग भी अगर तीन तीन डॉक्टर अपने साथ में जोड़ लेते हैं, ये डॉक्टर आपको अपने आस पड़ोस में जहां पर भी आपको दिखाई दे रहा है वहां पर मिल सकते हैं। Chemist and stockist, MR, M, एक एमआर के पास में कम से कम 80 से लेकर 100 डॉक्टर्स की लिस्ट होती है और वो डॉक्टर्स उनको जानते होते हैं ऑलरेडी। तो अगर आप इनको भी अपने साथ में शामिल कर लेते हैं तो आपका तो काम और भी आसान होना शुरू हो जाएगा। तो ये एक्वायर स्ट्रेटजी इस चीज को जो है वो बोला जाता है। This is the acquire strategy, इसी चीज को जो है वो एक्वायर स्ट्रेटजी बोला जाता है। तो मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, लीडर्स, एक्वायर स्ट्रेटजी के ऊपर फोकस कीजिए। देखिए बहुत सारी चीजें हैं फोकस करने वाली, वो दिमाग के ऊपर से निकलनी नहीं चाहिए। हमारा हर रोज सुबह मॉर्निंग का वेबिनार चलता है कि हर रोज का जो टॉपिक होता है वो नया होता है, लेकिन आपका फोकस किस चीज के ऊपर रहता है? सर आपने तो बोला था उस चीज के ऊपर फोकस कीजिए। अरे भाई मान लिया कि वो बोला था, लेकिन क्या तुम बाकी की चीजें छोड़ दोगे क्या?
बाकी की चीज़ें छोड़ दोगे? अपनी टीम को ट्रेन कर रहे हो? आपकी टीम टीम जो है वो क्या कर रही है? उसको ट्रेंड किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है? टीम काम कर रही है कि नहीं कर रही है? आपका जो फोकस है वो कहाँ पर है? अपना जो फोकस है उसको बनाइए। अब यहाँ पर आप किसी को भी ट्रिपल स्टेम सेल ड्रॉप जो है वो दे देंगे, राइट? डॉक्टर वो बताएँगे, सर आँखें बंद करके ये जो प्रोडक्ट है वो पेशेंट को दे दीजिए, सर पेशेंट का जो बीमारी है वो ठीक हो जाएगा। आँखें बंद कर कर डॉक्टर भी बोलेगा कि यार इतना विश्वास है तेरे को प्रोडक्ट पर, सर आप करके देख लीजिए, नहीं आपको रिजल्ट आया कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप आगे से हमारा जो प्रोडक्ट है वो लेना बंद कर दीजिएगा। और डॉक्टर यही जो चीज है वो चाहते होते हैं। डॉक्टर्स चाहते हैं कि क्या आपको अपने प्रोडक्ट के ऊपर कॉन्फिडेंस है, और अगर आपको अपने प्रोडक्ट के ऊपर कॉन्फिडेंस है तो आपका प्रोडक्ट का रिजल्ट भी जबरदस्त आएगा, आपको जो चीजें हैं वो भी बहुत जबरदस्त ग्रोथ जो है वो आपको जबरदस्त देखने के लिए यहाँ पर मिल जाएगी। इसके अलावा दोस्तों हेल्थ सेक्टर में आपको nursing homes, hospital, therapy centre, physiotherapist, nurses and medical staff, laboratory staff, ये जितने भी लोग आपको दिखाई दे रहे हैं, जितनी भी जगह आपको दिखाई दे रही है, यहाँ पर हमारे कस्टमर मौजूद हैं। यहाँ पर जो एक्वायर स्ट्रेटजी जो है वो काम करती है। तो my dear friend, open your eyes, अपने आँखें खोलिए और यहाँ पर इन लोगों को हेल्थ प्रोडक्ट के लिए जो एक्वायर स्ट्रेटजी जो है वो इनके साथ में अपनाइए, इनको अपने साथ में जोड़ते चले जाइए, आपको रिजल्ट डेफिनेटली मिलेगा ही मिलेगा। ये जो लोग हैं ये आपके बिजनेस को, आपकी सेल्स को बढ़ाने के लिए इंपॉर्टेंट रोल जो है वो पैदा कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट रोल जो है वो प्ले किया जा सकता है इन लोगों के द्वारा अगर आप इनको शामिल करते हैं। हर रोज चार से पाँच मेडिकल रिलेटेड पर्सन से मिलिए, चाहे वो केमिस्ट हो सकते हैं, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव हो सकते हैं, डॉक्टर्स हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है। चार से पाँच लोगों से हर रोज मिलिए, उनको रिटेल प्रॉफिट दिखाइए कि सर प्रॉफिट अच्छा मिल रहा है, सर बिजनेस स्ट्रेटेजी भी अच्छी है, प्रोडक्ट का डेमो कर कर दिखाइए, प्रोडक्ट की टेस्टिमनी दिखाइए कि सर हम इतने लोगों को दे चुके हैं और ए ये जो शानदार जो रिजल्ट हैं वो हमको यहाँ पर देखने के लिए मिल रहे हैं। बहुत बढ़िया सर जो रिजल्ट है वो हमने यहाँ पर देखे हैं, right. Show them buy one get one free, sir buy one get one free है, वो आधा पागल वहीं पर हो जाएगा, अच्छा buy one get one free है, ऐसा भी होता है? जी सर बिल्कुल होता है sir. Show them buy one get two free offer, वो भी आप उनको दिखा सकते हैं। बाकी जो ऑफर्स हमारे चल रहे हैं, stock point, super stock margin जो है एक लाख पर मंथ की जो ज्वाइनिंग है कीवा के साथ में, कैसे आप उसको बढ़ा सकते हैं वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। These people already have customers, इन लोगों के पास में ऑलरेडी जो कस्टमर्स हैं वो मौजूद हैं और इनके पास में इतनी जगह अवेलेबल होती है कि ये प्रोडक्ट को मैनेज कर सकें। नॉर्मल लोगों को हम स्टॉक पॉइंट देने के लिए जाते हैं, वो पहले किराए पर दुकान देखता है या खुद की दुकान देखता है, फिर वो सेटअप बनाएगा, वो करेगा। केमिस्ट के पास, इन लोगों के पास में या डॉक्टर्स के पास में ऑलरेडी जगह मौजूद है।
और इनको सिर्फ़ पैसा इन्वेस्ट करना है, इनको सिर्फ़ जो प्रोडक्ट है वो परचेज करना है। इनके पास में ऑलरेडी जो जगह है, एनफ स्पेस है इनके पास में, जगह ऑलरेडी मौजूद है इनके पास में, इनको खास कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो जिनके पास में सब कुछ बना बनाया है वो लोग आपके साथ में आसानी से जुड़ जाएँगे। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप बाकी लोगों से मिलना बंद कर देंगे, नो, उनसे भी मिलना है, इनसे भी मिलना है, लेकिन यहाँ से आपको जो रिज़ल्ट है वो आपको जल्दी मिलेगा। ये लोग आपके साथ में देरी से अटैच होंगे, ये आपके साथ में जुड़ने में समय लगाएँगे, लेकिन रिज़ल्ट आपको बहुत तेज़ी से दिखाएँगे। नॉर्मल लोग आपके साथ में जल्दी जुड़ेंगे, लेकिन वो रिज़ल्ट आने में देर लगाएँगे। तो दोस्तों, छोड़ना किसी को भी नहीं है, छोड़ना किसी को भी नहीं है। तो हम सभी लोगों को यहाँ पर मैनेज करके चलेंगे, अपने साथ में लेकर चलेंगे। वो डेली के पेशेंट्स को डील करते हैं। हेल्थ प्रोडक्ट की जो सेल है वो डेली की आपकी यहाँ पर निकल सकती है। एक्सपोनेंशियल जो ग्रोथ है वो आपकी हो सकती है। When we have world class product and unbelievable result, then why can't we share this? जब हमें पता है कि हमारे प्रोडक्ट वर्ल्ड क्लास हैं, राइट, अनबिलीवेबल जो रिज़ल्ट है वो उनके मिलते हैं, तो हम उसको क्यों नहीं जो है वो उसको शेयर करते हैं। आपने लॉकडाउन में देखा होगा था कि यही जो लोग थे ये सपोर्टिव पीपल थे हमारे लिए, बोनस को बढ़ाने के लिए, बिज़नेस को बढ़ाने के लिए। ऐसे लोगों की वजह से जो बिज़नेस के अंदर जो बूम था वो आया था। लॉकडाउन के अंदर सबने देखा था, राइट। कीवा सिल्वर प्लस सब उसके बारे में जानते हैं। अरे कीवा सिल्वर प्लस छोड़िए, आप किसी भी प्रोडक्ट को ले लीजिएगा, लॉकडाउन में इतना शानदार जो रिज़ल्ट था वो इन प्रोडक्ट का यहाँ पर आया था। अच्छा वो क्यों आया था, अब क्यों नहीं आ रहा है? क्योंकि तब लोगों के मन के अंदर जो एक डर था वो पैदा हुआ था, राइट। फिर लोग धीरे धीरे क्या करते हैं, उस चीज़ को भूल जाते हैं, वो चीज़ें आगे आगे ओवरलैप होती चली जाती हैं, वो जो चीज़ें हैं वो उसको भूलना शुरू कर देते हैं, हेल्थ को भूलना शुरू कर देते हैं वो। यार हेल्थ इंपॉर्टेंट, लोगों को हेल्थ की इंपॉर्टेंस के बारे में बताना है कि सर जो हेल्थ है वो बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, पहले भी ये था, ये आगे भी है, हेल्थ हमेशा जो है वो फ़र्स्ट पोजीशन पर रहने वाली है। तो हेल्थ के ऊपर तो सर हम काम करेंगे ही करेंगे। तो dear leaders and distributors, show the product, show the demo, show the testimonials, show the plan. ये चीज़ आपने कभी भी बंद नहीं करनी है, ये हमेशा इसको दिखाते रहना है। That is our main motto, और यही हमारा मेन मोटिव है कि हमने ये जो चीज़ें हैं अपने लीडर्स को, डिस्ट्रीब्यूटर्स ने, जितने भी हमारे हैं, नए लोगों को एक्वायर स्ट्रेटजी में, हेल्थ सेक्टर के लोगों को हम ये जो चीजें हैं हम उनको दिखाते चले जाएँगे।
राइट? तो दोस्तों आशा है कि एक्वायर स्ट्रेटजी जो है वो आपको समझ में आ गई होगी कि कैसे ये जो चीजें हैं इनको हम किस तरीके से जो है वो मैनेज कर सकते हैं। और डेफिनेटली अगर हम इन चीजों को मैनेज करना सीख जाएँगे, एक्वायर स्ट्रेटजी अगर हमने इसको, इसके ऊपर काम करना शुरू कर दिया तो रिजल्ट हमें डेफिनेटली मिल सकता है, right? So thank you so much ladies and gentleman, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया क्योंकि आप हर रोज मॉर्निंग के वेबिनार में अपना कीमती समय निकाल कर आते हैं। तो दोस्तों जल्द ही आपके साथ में फिर से मुलाकात होगी, जबरदस्त मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you so much.